प्रिष्ट संख्या 31 सत्यजीत राय जन्म 1921 कोलकाता पश्चिम बंगाल प्रमुक फिल्मे अपराजिता, अप्पु का संसार, जलसाघर, देवी चारूलता, महानगर, गोपी गायन बाका बायन, पाथेर पांचाली, बांगला शत्रंज के खिलाडी, सद्गती, हिंदी, प्रमुक रचनाए, प्रोफेसर शंकु के कारणामे, सोने काकिला, जहांगीर की स्वन्मुद्रा, बादशाही अंगुठी आदी प्रमुक सम्मान, फ्रांस का लेजन डी ओनर, पूरे जीवन की उपलब्धियों पर आसकर और भारत रतन सहित, फिल्म जगत का हर महतुपूर्ण सम्मान भारतिये फिल्मों को कलात्मक उचाई प्रदान करने वाले फिल्मकारों में सत्यजीत राय अगली कतार में है, इनके निर्देशन में पहली फीचर फिल्म पाथेर पांचाली बांगला उनिस सो पचपन में प्रदर्शित हुई, उसने राय को अंतरराष्ट्रिय स्तर पर प्रतिष्ठा प्राप्त करने वाला भारतिये निर्देशक बना दिया, इनकी फिजर फिल्मों की कुल संख्या 30 के लगभग है, इन फिल्मों के जरिये उन्होंने फिल्म विधा को सम्रिध ही नहीं किया, बलकि इस माध्यम के बारे में निर्देशकों और आलोचकों के बी साहितिक कृतियों पर ही आधारित हैं, इनके पसंदीदा साहितिकारों में बांगला के विभूती भूशन बंदोपाध्याय से लेकर हिंदी के प्रेमचंद तक शामिल हैं, फिल्मों के पटकता लेखन, संगीत सैयोजन एवं निर्देशन के अलावा, राय ने बांगला मे बच्चों एवं किशोरों के लिए लेखन का काम भी बहुत ही संजीदगी के साथ किया है, इनकी लिखी कहानियों में जासुसी रोमांच के साथ साथ, पेड़ पौधे तथा पशु पक्षी का सहज संसार भी है, अपू के साथ धाई साल, नामक संस्मरन पाथेर पांचारी फिल्म के अनुभवों से संबंधित है, जिसका निर्मान भारतिय फिल्म के इतिहास में बहुत बड़ी घटना के रूप में दर्ज है, इससे फिल्म के स्रिजन और उसके व्याकरन से संबंधित कई बारीखियों का पता चलता है, यही नहीं, जो फिल्मी दुनिया हमें एक ऐसा सच हमारे सामने आता है, जिसमें साधन हीनता के बीच अपनी कराद्रिश्टी को साकार करने का संघर्ष भी है, इस पाठ का भाशांतर बांगला मूल से विलास गिते ने किया है, किसी फिल्मकार के लिए उसकी पहली फिल्म एक अबूज पहली होती है, बनने या न बन पाने की अमूर्त शंकाओं से घरी, फिल्में पूरी होती है, तो फिल्मकार जन्म लेता है, अपनी पहली फिल्म के रजना के दौरान हर फिल्मकार का अनुभव संसार इतना रोमांचकारी होता है, कि वह उसके जीवन में बच्पन की स्मृतियों की तरह हमेशा जीवन रहता है, इस अनुभव संसार में दाखिल होना उस बिहतरीन फिल्म से गुजरने से कम नहीं है